नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोग को बताने जा रहा हूं कि पंजाब नेशनल बैंक का जो ऑनलाइन बैंकिंग है उसमें आप login kaise करेंगे। इसके लिए आपके पास पंजाब नेशनल बैंक का लॉगिन आईडी और पासवर्ड आपके पास होना चाहिए जो आपको बैंक देता है। तो आपको मैं शुरू से बताता हूँ। ये जैसे कि देखिए, मैंने Punjab national website, Punjab national bank का वेबसाइट खोले हुए हैं, लेकिन मैं आपको शुरू से बताता हूँ। जब भी आप कोई भी ब्राउज़र यूज़ करेंगे, जैसे अभी मैं ये यूज़ कर रहा हूँ क्रोम, गूगल पे जाकर यहाँ पे आप टाइप कर लेंगे net PNB, net PNB type करेंगे आप, तो यहाँ पे जो सबसे पहला जो आएगा आपके पास वेबसाइट का लिस्ट, वो पंजाब नेशनल बैंक का ऑफिशियल वेबसाइट है जो कि net P N B dot com के नाम से है। तो इस पर हम क्लिक कर लेंगे तो फिर से वही स्क्रीन खुल जाएगा जो मैं खोले हुए था। तो ये पहले वाला जो था इसको मैं कट कर देता हूँ। तो ये देखिए, यहाँ पे आपको जब पंजाब नेशनल बैंक का वेबसाइट आप ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन आएगा, एक है रिटेल internet banking का और दूसरा है कॉरपोरेट internet banking का। तो अधिकतर आपने जो सेविंग बैंक अकाउंट खुलवाया होगा तो उसके लिए रिटेल internet banking का अकाउंट काम करता है। तो हम इस पर क्लिक कर लेंगे रिटेल internet banking पे। तो रिटेल internet banking पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके पास आपको तो यहाँ पे आपको एक यूज़र आईडी ये मांगेगा। यूज़र आईडी आपको बैंक के द्वारा प्रोवाइड किया जाता है। तो आप पंजाब नेशनल बैंक में ऑनलाइन बैंकिंग अगर आप ऑप्शन ले चुके हैं तो आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड भी मिला होगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको यूज़र आईडी एंट्री करना होता है और यूज़र आईडी यूज़र आईडी यहाँ पे डालने के बाद आप यहाँ कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे यूज़र आईडी डाल देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने यूज़र आईडी डाल दिया है और इसको मैंने हाइड कर दिया है सिक्योरिटी रीजन से। उसके बाद हम यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर लेंगे। तो आइए कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। तो जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको पासवर्ड मांगेगा ये। तो यहाँ पे आपको पासवर्ड जो है वो आपको यहाँ पे डालना होता है। तो यहाँ पे हम पासवर्ड डाल देते हैं। तो यहाँ पे मैंने पासवर्ड डाल दिया है। पासवर्ड डालने के बाद हम यहाँ पे login पे क्लिक कर लेंगे और जैसे ही आप login पे क्लिक करेंगे उसके बाद ये जो है आपका पंजाब नेशनल बैंक का अकाउंट जो है आपका वो, वो login हो जाएगा। तो आइए login पे क्लिक कर लेते हैं।
तो ये देखिए हमारा पंजाब नेशनल बैंक जो है अकाउंट का अकाउंट में मैं login कर चुका हूँ। तो इस तरीके से आप भी आ, अपने पंजाब नेशनल बैंक में जो आपने ऑनलाइन बैंकिंग शुरू करवाया है तो इस तरीके से आप उसमें login कर सकते हैं। और यहाँ पे आप जो भी पंजाब नेशनल बैंक के द्वारा फीचर प्रोवाइड किया जा सकता है उसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब जैसे अकाउंट का बैलेंस आपको देखना होगा सबसे पहले, स्वाभाविक है कि अगर कोई भी व्यक्ति अगर पंजाब नेशनल बैंक के अपने अकाउंट में login करेगा तो अपना बैंक बैलेंस तो देखेगा ही। तो उसके लिए आपको यहाँ पे अकाउंट समरी जो है उस पर क्लिक करना होता है। तो आइए अकाउंट समरी पे क्लिक करते हैं। तो देखिए यहाँ पे मेरा अकाउंट और सेविंग अकाउंट वो बता रहा है और जो भी मेरे अकाउंट में पैसा है वो यहाँ पे दिखा रहा है। तो इस तरीके से आप पंजाब नेशनल बैंक के ऑनलाइन बैंकिंग का आप login कर सकते हैं और उसमें login करने के ही एक विधि है।